Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लाया हूँ किताबों का महत्व के ऊपर निबंध। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भूमिका। ज्ञान के अभाव में मनुष्य पशु के समान होता है, इसलिए प्रत्येक मानव को अपने जीवन में शिक्षा ग्रहण करना चाहिए और शिक्षा ग्रहण करने का सबसे अच्छा माध्यम है पुस्तक का अध्ययन करना। पुस्तक के द्वारा हम अनेकों प्रकार के महापुरुषों के जीवनी के बारे में जान पाएंगे। उन्होंने अपने जीवन में किस प्रकार के कार्य किए, उनसे प्रेरणा लेकर हम अपने जीवन को भी सार्थक और सफल बना पाएंगे। पुस्तक पढ़ने के लाभ। पुस्तक का अध्ययन करने से हमें कई प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। पुस्तक मानव के चरित्र का निर्माण करते हैं। पुस्तक का नियमित अध्ययन करने से हम जीवन में कभी भी पथ भ्रष्ट नहीं होंगे। पुस्तक समाज और व्यक्ति दोनों का मार्गदर्शन करती है। पुस्तक हमारा अकेलेपन का साथी होता है। अधिकतर लोग इसे अपना अकेलापन दूर करने के लिए पढ़ते हैं, जिससे उनका ज्ञान भी बढ़ता है। पुस्तक दुनिया का बहुमूल्य चीज़ है जिसकी कीमत कोई भी व्यक्ति नहीं लगा सकता है। पुस्तक पढ़ने से हमें अनेकों प्रकार के स्वास्थ्य संबंधी लाभ भी प्राप्त होते हैं। हमारे जीवन में पुस्तकों का महत्व। पुस्तक का अध्ययन करने से हमें देश और दुनिया के बारे में जानकारी घर बैठे प्राप्त होता है। पुस्तक ज्ञान प्राप्त करने का ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा आप विभिन्न प्रकार के देशों के रहन सहन, वातावरण, उनके दैनिक दिनचर्या, खान पान, संस्कृति, भौगोलिक स्थिति, इतिहास जानकारी जैसे तमाम चीज़ें हम प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा किताबों के अध्ययन से हमें नए नए शब्दों के बारे में जानकारी हासिल होता है। इससे हम भाषा का प्रभावशाली तरीके से उपयोग कर पाएंगे। उपसंहार। आज के बदलते हुए समय में लोग इंटरनेट का इस्तेमाल काफ़ी तेज़ी के साथ करते हैं, जिसके कारण पुस्तक के महत्व को लोग भूल चुके हैं। लेकिन पुस्तक के द्वारा ही आप अपने जीवन में सच्चे कर्म कर पाएँ, उसके लिए प्रेरणा पुस्तक से ही मिलेगा। पुस्तक हमारा सबसे सच्चा मित्र है। वह हमेशा आपको सही पथ पर चलने के लिए प्रेरित करेगा और आपको कभी भी भ्रमित होने नहीं देगा। तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.